आजकल Greater Noida West की जो मेट्रो है उसको लेकर काफी कुछ सुनने में आ रहा है। लास्ट वीक आपने देखा ही होगा कि काफी सारे जो रेजिडेंट्स थे Greater Noida West के, वो लोग प्रोटेस्ट पर उतर आए कि इतना समय हो गया है, इतने कमिटमेंट के बाद भी अभी तक Greater Noida West में मेट्रो नहीं आ पाई है। इसी वजह से जो यूपी असेंबली है उसमें भी इस चीज को हाईलाइट किया गया कि यहाँ के रेजिडेंट्स काफी परेशान हैं मेट्रो ना आने की वजह से, तो यहाँ पर जल्द से जल्द मेट्रो का काम जो है शुरू किया जाए। तो ये तो हो गई एक चीज कि ये जो चीजें चल रही हैं, लोग काफी कंसर्न नजर आ रहे हैं मेट्रो को लेकर। तो इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी क्या मेट्रो आने से आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं Greater Noida West की वो सॉल्व हो जाएंगी या एज सच कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसीलिए आपको इतना टेंशन लेने की बात नहीं है कि मेट्रो आ रही है नहीं आ रही है। तो इस वीडियो में सब कुछ डिस्कस करेंगे, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। देखिए, Greater Noida West का जो प्रोजेक्ट है वो तो ऑलमोस्ट रेडी है। इसमें जो ट्रैक है वो 15.4 किलोमीटर लंबा है और जिसमें फेज वन और फेज टू में काम कंप्लीट होना है। फेज वन 9.6 किलोमीटर का है और जो फेज टू है वो आपका 5.8 किलोमीटर का है। लेकिन अब जो मेजर चेंज है फेज वन में वो यही है कि जो मेट्रो लाइन है जो पहले सेक्टर 51 से कनेक्ट करने वाली थी एक्वा लाइन से, लेकिन वो वहां से ना कनेक्ट करके वो सेक्टर 61 जो ब्लू लाइन का स्टेशन है उससे कनेक्ट करेगी और एक इंटरचेंज स्टेशन भी होगा। इधर से आप ब्लू लाइन के लिए भी स्विच कर सकते हो। और जो रिमेनिंग फाइव स्टेशन होंगे वो आपका नोएडा के होंगे दो स्टेशन और तीन स्टेशन होंगे आपके Greater Noida West के। नोएडा का आपका होगा 122, 123 सेक्टर और Greater Noida West में आपके आ जाएंगे सेक्टर चार, सेक्टर दो और इकोटेक 12। तो आपको Greater Noida West में जो फर्स्ट फेज है उसमें सिर्फ तीन ही स्टेशंस मिलेंगे, तो ये आपको कीप इन माइंड रखना पड़ेगा। और अब एक बात जो है जो मुझे इसमें इंटरेस्टिंग लगती है कि लोग इतना वरिड है और क्यों वरिड है और इसके वरिड होने का कोई रीजन है नहीं, क्योंकि अगर मैं ये मान लूं कि सारी चीजें जैसे कि लोग इतना प्रोटेस्ट कर रहे हैं, असेंबली तक भी ये बात पहुंच चुकी है, तो सपोज हम लोग मान लेते हैं कि जो मेट्रो का जो फेज वन का काम है, जो 9.6 किलोमीटर लंबा जो ट्रैक है, उसका जनवरी 2024 से काम शुरू हो गया। लेकिन आपको पता है कि अगर फेज वन का जो काम है वो शुरू भी हो जाता है अगर जनवरी 2024 से, तो भी आपको लगभग पांच साल का इंतजार करना पड़ेगा। तो आपका जो जो ये जो प्रोजेक्ट है ये दिसंबर 2028 में कंप्लीट होगा। पहली बात तो आप ये जान लीजिए। तो पांच साल में इस Greater Noida West की क्या स्थिति होगी आप अब ये भी समझ लेते हैं। देखिए, Greater Noida West जो है आपका, क्यों लोग यहाँ पर बाय करते हैं फ्लैट, उसके तीन कारण हैं। आपको आइडिया होगा, एक तो सोसाइटी कल्चर है यहाँ पर, अफोर्डेबिलिटी है और तीसरा इसकी लोकेशन है। ये तीन कारण हैं और इसी वजह से जो तीन मेजर प्रॉब्लम्स जो आपको देखने को मिलती हैं डे टू डे लाइफ में अगर आप Greater Noida West में रहते हो, तो वो मेन प्रॉब्लम यहाँ पर एक तो डेंसिटी यानी कि Population की आ जाती है, एक Pollution की आ जाती है और तीसरी आ जाती है Traffic Jam की।
तो ये चीजें मैंने आपको बता दी है कि तीन क्या रीजन है जिसकी वजह से लोग यहाँ पर घर लेना चाहते हैं और तीन कौन सी वजह है इस वजह से जो है यहाँ पर ये प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। अब अगर मेट्रो पांच साल बाद आ भी जाती है तो क्या ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी Population, Pollution और Traffic Jam की? तो ये बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। अब आप ये समझ लीजिए कि जो अभी अगर मैं आज की बात करती हूँ तो जो अथॉरिटी है वो तो ये बताती है कि तीन से चार लाख जो लोग हैं वो इस टाइम प्रेजेंटली जो है Greater Noida West में रह रहे हैं। लेकिन ये एक्चुअल तो मुझे नंबर्स नहीं लगते हैं, क्योंकि अगर आप कभी भी निकले हो Greater Noida West में तो आपने फील किया होगा कि ऐसा नहीं है कि तीन चार लाख लोगों की आबादी वाला तो ये वाला जो एरिया है नहीं लगता है। मुझे जो लगता है कम से कम दस लाख तो होंगे ही, दस लाख ना भी माने तो आठ लाख के करीब तो लोग यहाँ पर अभी रह रहे हैं ऑलरेडी। और अगले पांच सालों में ये जो नंबर्स हैं ये डबल हो जाएंगे। अगर मैं आठ भी मान लेती हूँ तो सोलह लाख, और अगर दस हैं तो यानी कि बीस लाख लोग यहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगे। क्योंकि अगर आप कभी निकले हो तो आपको पता ही होगा कि जिस जगह ये मेट्रो प्रपोज की जा रही है, सेक्टर चार, इकोटेक ट्वेल्व और जो आपका सेक्टर दो है, ये एरियाज तो आज की डेट में भी काफी वेल पॉपुलेटेड है, अच्छे खासे बस चुके हैं, इधर पूरी Population है। और आने वाले समय में आप सोचिएगा ना कि अगर यहाँ की ऑक्यूपेंसी इन एरियाज की फिफ्टी सिक्सटी परसेंट है तो वो हंड्रेड परसेंट हो जाने वाली है। और जो नए सेक्टर्स है, सेक्टर दस हो गया, सेक्टर बारह वगैरह हो गया, ये अभी नए बस रहे हैं, यहाँ भी पोजीशन मिल जाएगा और लोग शिफ्ट हो जाएंगे। तो अब आप ये सोचिए कि कहाँ लाइफ आसान होने वाली है या लाइफ जो है बिल्कुल सेम ही रहने वाली है। तो इसीलिए आपको इतना वरीसम नहीं होना चाहिए मेट्रो को लेकर। आपको अपनी प्रायोरिटीज जो है क्लियर रखनी चाहिए कि आप यहाँ पर मूव क्यों कर रहे हो, आप किसी प्रोजेक्ट में पैसा क्यों लगा रहे हो, यहाँ, यहाँ पर प्रॉपर्टी क्यों बाय कर रहे हो। मेट्रो को कंसर्न में रख के आप अपना डिसीजन मत लीजिए, क्योंकि जो मेट्रो है वो आ जाए या नहीं भी आए, एज सच जो मैंने तीन प्रॉब्लम्स बताई हैं यहाँ पर कि जो Pollution है, Population है और Traffic Jams है, वो सॉल्व नहीं होने वाला, क्योंकि पांच साल बाद फेज वन अगर कंप्लीट हो भी जाता है तब जो है Population भी यहाँ की जो है डबल हो जाएगी। तो आप सोचिए कि यहाँ की क्या स्थिति होने वाली है। सारी चीजें जो है आपको अपने आप से हैंडल करनी पड़ेंगी, लाइफ इतना इजी नहीं रहने वाली है इस एरिया में। एक तो हो गई ये बात। अब वही बात है कि यहाँ पर लोग शिफ्ट होते हैं, अफोर्डेबिलिटी, सोसाइटी कल्चर और जो यहाँ की लोकेशन है, तो इस वजह से आपको डिसीजन जो है अपने हिसाब से लेना चाहिए कि आपकी जो जॉब की लोकेशन है या आपको यहाँ पे कन्वीनियंट लग रहा है या आपके बच्चों की स्कूलिंग अच्छी है, तभी आप यहाँ पर शिफ्ट होइए, क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि कुछ चीजें बदल जाएं। चीजें बदल सकती हैं अगर Greater Noida West के अंदर ही जॉब अपॉर्चुनिटीज ये लोग डेवलप कर दें, क्योंकि अगर हमें इंटरचेंज करना पड़ेगा सिटी टू सिटी, मतलब Greater Noida West से हमें नोएडा जाना है, दिल्ली जाना है, कहीं भी जाना है, तो तो प्रॉब्लम्स जो है डे टू डे लाइफ में आपको फेस करनी ही पड़ेंगी। अब एक चीज मैं आपको और इसमें एक्सटेंड करना चाहती हूँ, क्योंकि अगर आपको लग रहा हो कि मैंने मेट्रो से ट्रेवल नहीं किया है और मेट्रो आने से बहुत ज्यादा आसान हो जाती हैं चीजें, तो अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देके समझा देती हूँ। देखिए, मैं दिल्ली में रही हूँ आठ साल और मैंने डेली कम्यूट किया है मेट्रो से, वो भी पीक आवर्स में, क्योंकि मेरे को ऑफिस के लिए ट्रेवल करना पड़ता था। तब आप ये मानिए कि दिल्ली वेल पॉपुलेटेड है, ये सभी को पता है, और वो वेल कनेक्टेड है मेट्रो लाइंस के थ्रू, जो कि अभी Greater Noida West में जैसे मैंने बताया सिर्फ तीन ही स्टेशन आपको मिलेंगे पांच साल में, और उसके पांच साल में जो है नेक्स्ट फेज शुरू हो सकता है। लेकिन अगर दिल्ली की बात करती हूँ तो वेल कनेक्टेड है, सब कुछ है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बहुत अच्छा है, मेट्रो की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, लेकिन स्टिल उस टाइम भी मेट्रो में जो रश होता था दिल्ली में कि मैं अवॉइड करती थी कि जो मॉर्निंग वाला जो टाइम था उसमें मैं ना जाऊं, मैं कैब ले लूं या ऑटो से चली जाऊं अपना ऑफिस जो है, लेकिन मेट्रो में जाना अवॉइड करती थी मैं, जबकि मेरे को सिटी जो है वो स्विच नहीं करनी पड़ती थी, दिल्ली से मेरे को दिल्ली ही मूव करना पड़ता था। तो आप सोच लीजिए कि जब दिल्ली का ये हाल है, जब वहां पर मेट्रो इतना फुली मतलब एक तरह से वेल कनेक्टेड है, एवरी एरिया कनेक्टेड है, तब भी जो है दिक्कत होती थी मुझे, इस वजह से मैं नहीं जाती थी क्योंकि बहुत ज्यादा समय लगता था। इवन बाय रोड आप जल्दी पहुंच जाओगे दिल्ली में, अगर आप मेट्रो से जा रहे हो तो लेट हो जाता था, ये चीज थी। ठीक है, लौटते समय कोई दिक्कत नहीं होती, आप कोई भी रूट ले सकते हो क्योंकि लौटते समय टाइम का कंस्टेंट नहीं होता है, आपको ऑफिस बिजनेस जहां भी आप जहां से भी आ रहे हो, तो ये एक चीज है। तो ये जो वीडियो है ये बनाने का मेरा यही मोटिव था कि आप जो अपने डिसीजंस हैं, अपने जो भी आपको प्रॉपर्टी बाय करनी है, घर बाय करना है, मेट्रो को कंसर्न में रख के मत लीजिए। और मेट्रो आने से या ना आने से जो आपकी जो लाइफ की है, डे टू डे की लाइफ की जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व नहीं होने वाली हैं। ये चीजें आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी अगर आप इस एरिया में रहते हो। तो बस यही वीडियो था और होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। Till then our next video, bye bye.